नमस्कार, the India top देख रहे हैं आप। Nagaland में तेरह लोगों को गोली लगी है। आपको बता दें पैरामिलिट्री के द्वारा ये गोली चलाई गई थी। कई तरह की खबरें आ रही हैं, इसमें बताया जा रहा है कि जो स्थानीय मिलिटेंट थे उनको लेकर सर्चिंग अभियान चल रहा था, जिसमें तेरह लोगों की जान चली गई है। ये मामला सदन में भी उठा है। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh सह मुंगेर से सांसद हैं, उन्होंने इस मांग मामले को लेकर केंद्र सरकार से मांग की है कि इसमें जांच कराई जाए, किस वजह से यह घटना हुई है। साथ ही साथ देश के गृह मंत्री से भी इस मुद्दे पर जवाब मांगा है। आप ये वीडियो देखिए।
अध्यक्ष महोदय, पूर्वोत्तर Nagaland की जो घटना है वो बहुत ही दुखद है और सरकार का प्रयास है पूर्वोत्तर के राज्यों में शांति स्थापित करने का। शांति का प्रयास भी सरकार कर रही है और वैसी परिस्थिति में गलत पहचान के आधार पर अगर निर्दोष लोगों की निर्मम हत्या अपने सेना के द्वारा या जो पैरामिलिट्री फोर्सेज है उनके द्वारा अगर होती है तो शांति के प्रयास को भी धक्का लगता है और वहां के लोगों में अविश्वास पैदा होता है। इसलिए मेरा आग्रह है कि जो इतने चौदह सोलह लोग मारे गए, जो Nagaland के साथी ने जो आग्रह किया है और हम भी उससे सहमत हैं कि माननीय गृह मंत्री जी को, माननीय रक्षा मंत्री जी को सदन में पूरे Nagaland की घटना की वस्तु स्थिति की जानकारी इस सदन को देने जाए देंगे। देनी चाहिए और गलत पहचान के आधार पर जिन लोगों की हत्या हुई है उन गरीबों को सरकार पूरे तौर पर मुआवजा प्रदान करे। मेरी ये सरकार।
तो देखा आपने किस तरीके से Lalan Singh मुंगेर के सांसद हैं, उन्होंने इस मामले को लेकर सदन में सरकार से सवाल पूछा है और पूछा है कि कौन से ऐसी कारण थी, किस वजह से ये घटना हुई है। आपको बता दें कि अखबार और अन्य टीवी चैनलों के माध्यम से इस घटना को लेकर अभी तक संशय बना हुआ है, स्थिति साफ नहीं हो पाई है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो मिलिटेंट्स थे, वहां के जो स्थानीय स्तर पे जो उग्रवादी उग्रवादी हैं उन लोगों को मारा गया है। साथ ही साथ कई चैनलों के माध्यम से कई अखबारों में ये खबर आई है कि ये मामला वहां के स्थानीय लोगों से जुड़ा हुआ है। वहां के जो स्थानीय लोग हैं उनको गोली लगी है, वहां के जो जनता है उनको गोली लगी है। इस मामले को लेकर अब राजनीति भी तेज हो गई है। सत्ताधारी दल के कई नेता इस पर अपने ही दल से सवाल पूछ रहे हैं। वहीं अगर बात करें विपक्षी दलों का, तो कांग्रेस सहित राजद ने भी इस मामले को लेकर सरकार से सवाल पूछा है।